अब वक्त हो गया है हमारी स्पेशल रिपोर्ट का, जिसमें आज हम आपको दिखाएंगे शिवसेना के नेता aditya thackeray की अयोध्या यात्रा की इनसाइड स्टोरी। दरअसल महाराष्ट्र की सियासी लड़ाई उत्तर प्रदेश की अयोध्या तक आई। मुद्दा वोट बैंक का है। Hindutva की विचारधारा की सबसे अग्रणी पार्टियों में एक शिवसेना। ऐसे में सवाल है कि भगवान राम की याद उन्हें अब क्यों आई? लेकिन Hindutva या हिंदू वोट बैंक किसका है? क्या किसी का एक छत्र राज है उस पर? क्या वोट बैंक की मजबूरी के लिए राम दरबार में हाजिरी लगा रहे हैं शिवसेना के युवराज? और क्या अयोध्या के आसरे बीजेपी से या बीजेपी की महाराष्ट्र में जड़ें काटने में सफल हो पाएंगे उद्धव ठाकरे? aditya thackeray की यात्रा धार्मिक है या सियासी, इसे समझने के लिए देखिए हमारी विशेष रिपोर्ट।
महाराष्ट्र की सियासी लड़ाई, शिवसेना को अयोध्या याद आई।
हम सिर्फ यहाँ प्रार्थना करने आए हैं, आशीर्वाद लेने आए हैं।
हिंदू वोट बैंक की मजबूरी, भगवान राम के दरबार में हाजिरी जरूरी।
चुनाव समीप आते हैं इन्हें भगवान श्री राम की याद आती है, चुनाव समीप आते हैं इन्हें Hindutva याद आता है।
मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम के राज्य अवध में शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे के बेटे और महाराष्ट्र के पर्यटन मंत्री aditya thackeray का स्वागत कुछ इस तरह हुआ। भजन की ये धुन इसी साल 2022 के चुनावों में यूपी वालों के मन में ऐसी रची बसी कि योगी आदित्यनाथ की अगुवाई में बीजेपी ने चुनावी कामयाबी का नया इतिहास लिख दिया। ऐसे में महाराष्ट्र में Hindutva के मुद्दे पर बीजेपी के नॉन स्टॉप हमले झेल रही शिवसेना की इस अयोध्या यात्रा का मकसद आस्था से ज्यादा सियासी है, इससे इनकार नहीं किया जा सकता। लेकिन जूनियर ठाकरे हैं कि कैमरे पर इकरार करने से परहेज कर रहे हैं।
हमारा पॉलिटिक्स सिंपल है, हमारा Hindutva साफ है। रघुकुल रीत सदा चली आए, प्राण जाए पर वचन न जाए। भगवान श्री राम हो, सीता मैया हो, भरत जी हो, हनुमान जी हो, सभी हमारे दिलों में है। हमें राम राज्य स्थापित करना है, हमारे हाथों से अच्छी सेवा हो, लोगों की सेवा हो, इसीलिए हम यहाँ आते हैं। ये कोई चुनावी मामला नहीं है, ना कोई राजनीतिक विषय है।
आदित्य की अयोध्या यात्रा के सियासी मायने आपको समझाएं, लेकिन उससे पहले उनकी आस्था की तस्वीरें देखिए। उन्होंने अयोध्या में इस्कॉन मंदिर में पूजा की, फिर हनुमान गढ़ी के दर्शन किए, इसके बाद रामलला के सामने मत्था टेका।
अयोध्या ऐसी जगह है कि भारत की आस्था से जुड़ी हुई है और यही आस्था हमारे में दिल में है। आप तो देख रहे हैं कि हम गए कई साल आते रहे हैं, 2018 हो 19 हो। 2018 में जब पहली बार आए थे तब यही कहा था, पहले मंदिर फिर सरकार। फिर कोर्ट के जो ऑर्डर है उसके बाद मंदिर का निर्माण शुरू हुआ है। हम सिर्फ यहाँ प्रार्थना करने आए हैं, आशीर्वाद लेने आए हैं। मुझे लगता है मैं किसी आरोप प्रत्यारोप में जाऊंगा नहीं। ये भूमि राजनीतिक नहीं, ये राम राज्य की भूमि अयोध्या है। यहाँ से सिर्फ, जैसे मैंने कहा कि भारत की आस्था से जुड़ी हुई है, हमारी भी आस्था यहीं पे है और यहाँ हम दर्शन लेने आए हैं।
लेकिन aditya thackeray की इस राम भक्ति को बीजेपी सियासी मुराद की मन्नत वाली कवायद करार दे रही है।
कि यदि उन्हें भगवान श्री राम के प्रति इतना प्रेम, श्रद्धा और आस्था है, तो जिस समय 450 वर्षों के संघर्षों के बाद अयोध्या में भगवान श्री राम मंदिर का भूमि पूजन होने जा रहा था, उसी समय यही वह शिवसेना दल है जिनके साथी श्री राम मंदिर के भूमि पूजन पर सवाल उठा रहे थे। तब कहां गई थी शिवसेना नेताओं की श्रद्धा? तब कहां गई थी उनकी भगवान श्री राम के प्रति आस्था?
आदित्य अकेले अयोध्या नहीं पहुंचे, उनके साथ करीब 1200 शिवसैनिकों की टोली है और यही वजह है कि बीजेपी शिवसेना की इस अयोध्या यात्रा को राजनीतिक पर्यटन बता रही है।
महाराष्ट्र के पर्यटन मंत्री श्री आदित्य उद्धव ठाकरे जी आज अयोध्या में राजनीतिक पर्यटन हेतु गए हैं।
लेकिन शिवसेना इन आरोपों को खारिज करती है। उसके नेता उद्धव ठाकरे के पिछली अयोध्या यात्राओं और राम मंदिर आंदोलन में शिवसेना की भागीदारी की याद दिला रहे हैं।
खास करके Hindutva का स्वीकार करके वंदनीय बाला साहब ने जब प्रचार और प्रसार किया, तब से लेकर इस देश के 3 मंदिरों की बात करते थे, अयोध्या, मथुरा और काशी की बात करते थे, तो वो उस वक्त से नाता जुड़ा हुआ था। आप जानते हैं कि आदरणीय उद्धव जी ठाकरे साहब मुख्यमंत्री बनने के पूर्व भी यहाँ आए हैं। इतना हमारा अच्छा श्रद्धा उस पर है और चाहते उसके आशीर्वाद लेकर कारोबार करते तो उसमें हमें यश मिलता है, फल प्राप्ति मिलती है। ठेका है क्या तुम्हारा Hindutva का? कुछ भी कहेंगे आप, हमने कभी मांगा उनसे, एक शब्द बोला कभी? ये तो समझ में नहीं आ रहा है।
यह सच है कि उद्धव ठाकरे 24 नवंबर 2018 और 7 मार्च 2020 को भी अयोध्या आए थे, जिसकी मिसाल देकर शिवसेना भगवान राम में अपनी अटूट आस्था के दावे कर रही है। लेकिन शिवसेना अपनी राम भक्ति की चाहे लाख दुहाई दे, बीजेपी और अयोध्या के साधु संत हैं कि उसकी राम पूजा को पॉलिटिकल पाखंड बता रहे हैं।
aditya thackeray अपना Hindutva दिखाने के लिए अयोध्या जा रहे हैं, लेकिन उसके पहले हनुमान चालीसा पढ़ने के लिए राजद्रोह का आरोप आपने लगाया, उसके बारे में वो खुलासा करे।
अयोध्या जाने के पहले औरंगजेब के कब्र के ऊपर माथा रखकर नूपुर शर्मा को फांसी पे लटकाना चाहिए, ये कहने वाले इम्तियाज जलील के ऊपर अभी तक एफआईआर क्यों दर्ज नहीं करवाया, इसका खुलासा aditya thackeray ने करने की आवश्यकता है। इसके लिए उनका Hindutva ये सिर्फ और सिर्फ वोट पाने के लिए है।
बीजेपी हनुमान चालीसा पढ़ने के आरोप में जेल भेजने और राजद्रोह का मुकदमा दर्ज करने का जिक्र राणा दंपत्ति को लेकर कर रही है। ऐसे में aditya thackeray की अयोध्या यात्रा पर रवि राणा और नवनीत राणा ने क्या कहा, आपको सुनाते हैं।
अभी जो नाटक कंपनी शिवसेना की अयोध्या गई है, मुझे लगता है ये पूरा भारत देख रहा है, महाराष्ट्र देख रहा है और इस नाटक कंपनी को अभी राज्यसभा में जवाब मिला है, अभी एमएलसी में भी जवाब मिलेगा और मुंबई महानगर पालिका में भी जवाब मिला है, क्योंकि अभी ओवैसी के साथ शिवसेना गठबंधन हुआ है और इसलिए आज पूरी विचारधारा शिवसेना की बदल गई और जो राम भगवान के दर्शन के लिए गए सिर्फ नाटक करने गए हैं और लोगों की दिशा भूल कर रहे हैं।
All Lord Ram's followers and Hanuman's Lord followers, they will show them their original position without BJP, without Modi ji's banner, without his name, they stand nowhere. So I think this all thing will happen and nothing is going to happen. What they are trying to show ki they are a follower, still they follow Ram Bhagwan. See, people who follow, they don't need to show anybody.
Rana दंपत्ति का कहना है कि जो हनुमान के ना हुए वो राम के क्या होंगे। ऐसे में शिवसेना नेता की अयोध्या यात्रा का मकसद अपने पापों के प्रायश्चित जैसा है।
राणा दंपत्ति का मामला हो या अजान बनाम हनुमान चालीसा का मुद्दा हो, लगातार Hindutva के मुद्दे पर भारतीय जनता पार्टी शिवसेना पर वारदार होती नजर आ रही है। इसी बीच में उद्धव बाला साहेब ठाकरे, जिनके पिता बाला साहेब ठाकरे को भी हिंदू हृदय सम्राट कहा जाता है, उनकी विचारधाराओं से अलग होकर सत्ता के लिए मुनाफा कमाने का इल्जाम भी उद्धव ठाकरे की सरकार पर लगता नजर आ रहा है।
बीजेपी ही नहीं, अयोध्या के संत भी शिवसेना पर Hindutva को ताक पर रखने और कुर्सी के लिए गिरगिट की तरह रंग बदलने के आरोप लगा रहे हैं।
इस प्रकार से अयोध्या होल्डिंग से पट गई, क्या राजनीतिक दौरा नहीं है? कहने का मतलब अयोध्या सबका है, आवे स्वागत है, हम सम्मान करते हैं, लेकिन यह डुग्गी पीट कर, ये भोंपू बजाकर और पोस्टर से पाट कर आना क्या राजनीतिक दौरा नहीं हो गया? तो ऐसे कालिमियों से सावधान रहने की जरूरत है। जो लोग महाराष्ट्र में हनुमान चालीसा पढ़ने पर 14 दिन का जेल होता है और आतंकवादी वाला जो है कानून उसके ऊपर लाद दिया जाता है, वो अयोध्या आकर क्या बताना चाहते हैं?
हिंदू हृदय सम्राट बाला साहेब ठाकरे के द्वारा बनाई गई शिवसेना पार्टी अब तुष्टीकरण के दलदल में धंस चुकी है।
और जिस तरह से मुनि पुलस्त के नाती ऋषि विश्रवा का पुत्र रावण राक्षस हो गया था, उसी तरह से उद्धव ठाकरे राक्षस हो गए हैं और उनके पुत्र aditya thackeray भी मेघनाथ की तरह राक्षसी प्रवृत्ति के ही हैं। aditya thackeray हनुमान चालीसा पढ़ के और हनुमान जी से क्षमा मांगे, नहीं तो शिवसेना पार्टी का वजूद मिट जाएगा।
लेकिन उद्धव ठाकरे इन आरोपों को न सिर्फ खारिज करते हैं, बल्कि इसी 8 जून को औरंगाबाद की रैली में उन्होंने बीजेपी पर पलटवार भी किया था।
रुपया खाली घसरत चाललेला आहे. पण आम्हाला चिंता कसली आहे? कोणत्या मशिदीखाली शिवलिंग आहे? ताजमहालच्या खाली काय? ज्ञानव्यापी मंदिराच्या मशिदीच्या खाली काय? बरं, आमचं Hindutva मोजणारे तुम्ही कोण? तुम्हाला कोणी दिली मोजपट्टी Hindutva मोजायची आमच्या? आणि असं आम्ही नेमकं काय केले की आम्ही Hindutva सोडले असं बोंबलत सुटलेत? आणि मी मुंबईच्या सभेमध्ये म्हटलं, त्याचा पुनरुच्चार करतोय की चला होऊन जाऊ द्या, शिवसेनेने हिंदुत्वासाठी आजपर्यंत काय केलेलं आहे आणि भारतीय जनता पक्षाने आजपर्यंत हिंदुत्वासाठी काय केले, एकदा खुल्या मंचावरती होऊन जाऊ द्या. आम्ही सांगतो आम्ही हे केलं, तुम्ही सांगायचं आम्ही हे केलं.
वार पलटवार अपनी जगह, लेकिन हकीकत यह कि महाराष्ट्र में Hindutva की सियासत करने वाली शिवसेना की सरकार सेकुलर पॉलिटिक्स की झंडा बरदार कांग्रेस और एनसीपी की मदद से चल रही है।
हाल ही में राज्यसभा चुनाव में बड़ा उलटफेर हुआ है। असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी एमआईएम शिवसेना के नेतृत्व में महाविकास आघाड़ी पे उम्मीदवारों पे वोट किए, जिसके बाद बीजेपी को उद्धव ठाकरे पर निशाना साधने का मौका मिल गया।
महाराष्ट्र में राज्यसभा की 6 सीटों के चुनाव में बीजेपी ने तीसरी सीट पर भी कब्जा जमाकर उद्धव सरकार को जबरदस्त पटखनी दी। 106 विधायकों वाली बीजेपी के तीसरे उम्मीदवार धनंजय महाडिक भी राज्यसभा चुनाव जीतने में कामयाब रहे। बीजेपी के पहले और दूसरे उम्मीदवार पीयूष गोयल और अनिल बोंडे को 48-48 वोट मिले, जबकि धनंजय महाडिक को विधायकों की पहली पसंद के 27 वोट मिले। यानी महाराष्ट्र विधानसभा में बीजेपी कैंप में अब 123 विधायक हो गए हैं, जबकि एनसीपी उम्मीदवार प्रफुल्ल पटेल को 43, कांग्रेस के इमरान प्रतापगढ़ी को 44, कांग्रेस के पहले उम्मीदवार संजय राउत को 41 और दूसरे उम्मीदवार संजय पवार को विधायकों की पहली पसंद के 33 वोट मिले। यानी राज्यसभा चुनाव में ठाकरे सरकार के पक्ष में 161 वोट पड़े। राज्यसभा चुनाव के वोटिंग पैटर्न की तह में जाएं तो महाराष्ट्र की आगे की सियासी तस्वीर और भी साफ हो जाती है। शिवसेना विधायक सुहास कांदे का वोट खारिज हो गया। इसे एमवीए सरकार के पक्ष में जोड़ दें तो नंबर 162 होता है। एनसीपी के जेल में बंद अनिल देशमुख और नवाब मलिक को जोड़ें तो उद्धव समर्थक विधायकों का आंकड़ा 164 हो जाता है। 288 सदस्यों वाली महाराष्ट्र विधानसभा में एक सीट अभी खाली है और इस तरह बहुमत का जादुई आंकड़ा है 144। लेकिन अगर एआईएमआईएम के 2 और एसपी के 2 विधायक तटस्थ हो जाते हैं और 10 के करीब निर्दलीय विधायक बीजेपी के साथ आते हैं तो महाराष्ट्र की सरकार मुश्किल में पड़ जाएगी।
फिलहाल राज्यसभा चुनाव में जीत से देवेंद्र फडणवीस और बीजेपी के हौसले बुलंद हैं। Maharashtra में इसी साल बीएमसी के चुनाव हैं, 2024 में विधानसभा और लोकसभा चुनाव है। ऐसे में बीजेपी की नजर कांग्रेस और एनसीपी संग गठबंधन सरकार चला रही शिवसेना के कोर वोट बैंक पर है।
लेकिन 2019 का वो लम्हा कोई कैसे भूल सकता है जब सीएम की कुर्सी को लेकर Maharashtra में पूरी तरह से विराम हिल गया था और इसी बात पर उद्धव ठाकरे ने बीजेपी से दरकिनार किया खुद को, लेकिन देवेंद्र फडणवीस ने अजित पवार के साथ मिलकर एनसीपी से गठबंधन करने में भी कोई देर नहीं की। हालांकि शरद पवार ने एक ऐसा पावर प्ले गेम खेला कि बाद में एनसीपी, कांग्रेस और उद्धव सरकार यानी कि शिवसेना की महाविकास अघाड़ी सरकार बनी और उद्धव ठाकरे की अगुवाई में महाविकास अघाड़ी सरकार ने न सिर्फ Maharashtra में सरकार बनाई बल्कि उद्धव ठाकरे को उनके पिता का सपना पूरा कर चीफ मिनिस्टर की कुर्सी भी मिल गई।
यानी असली लड़ाई कुर्सी की है। मुद्दा Hindutva की विचारधारा से ज्यादा हिंदू वोटों का है। लिहाजा शिवसेना नेताओं की अयोध्या यात्रा का सिलसिला आगे भी जारी रह सकता है। अयोध्या से शिवानी मिश्रा और मुंबई से अरुणिल सदाडेकर के साथ bureau report, Times Now Navbharat.